पेटेलो बीजेपी बाहरेंगा साभलो केंद्र मंत्री आमित्षा माठलर्त नरू लाइव लशूता करकर जय स्री राम कर दिया भाई और बेनो मोदी जी ने धारा 370 हटा कर कस्मीर को हमेशा के लिए भारत के साथ जोडने का काम नरेन रमोदी जीने का मुझे बताओ कस्मीर भारत का हिस्सा है या नहीं है मेडक वलो जोर से बोलो है या नहीं है ये टी आरेस और कॉंग्रेस पार्टी दोनों ने यहाँ पर ब्रस्टा चार किया है भाई और बेनो इतने कम समय में कॉंग्रेस पार्टी ने तेलंगाना को डिल्ली का डिल्ली का एटी एम बना कर रख लिया है जो टी आरेस ने ब्रस्टा चार किया था वो ब्रस्टा चार का चाहे काले स्वरम का हो चाहे भूमी गोटाला हो एक की भी जांच कॉंग्रेस पार्टी नहीं कर रही है टी आरेस और कॉंग्रेस पार्टी दोनों मिले हुए और अगर मैं आज कह कर जाता हूँ आप तीसरी बार मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाओ मोदी जी तेलंगाना को ए प्रस्टा चार से मुक्त कराने का काम नरेंद्र मोदी जी करेंगे भाई और बेनों मुझे बताओ कि यहाँ पर तेलंगाना विमोचन दिन मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए जोर से बोलो मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए ये टी आरेस और कॉंग्रेस पार्टी दोनों तेलंगाना विमोचन दिन इसलिए नहीं मनाते हैं कि वो मजलीश से डरते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ बारतिय जन्ता पार्टी ने तई किया है कि 17 सप्टेंबर को हम तेलंगाना विमोचन दिन मनाएंगे हम मजली से नहीं डरते और आज मैं तेलंगाना के लोगों को कह कर जाता हूँ बारतिय जन्ता पार्टी ने निने किया है कि मुस्लिम रिजर्वेशन जो यहाँ पर टी आरेस और कॉंग्रेस ने किया है हम उसको समाप्त करकर SC, ST और OBC का रिजर्वेशन करने का काम भारतिय जन्ता पार्टी करेगी यह हमने तई किया है भाई और बेनों इस बार तेलंगाना की जन्ता का जो मूड है वो मोदी जी के साथ तेलंगाना की जन्ता ने तई किया है कि हर सीट से मोदी जी को कमल को खिला कर दिल्ली भेजना है आज मैं तेलंगाना की जन्ता को विश्वास दिलाने आया हूं कि समगरत तेलंगाना का विकास तभी हो सकता है जब केंद्र में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बने भाई और बेनों, मैं आज आपको कहने आया हूँ, क्या हमारे प्रत्यासी को आप प्रचंड बहुमत से जिताएंगे, जरा जोर चे बोलो जिताएंगे, मेड़क में कमल का फूल खिलाएंगे, मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे, तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाएंगे, उठाएंगे दोनों हाथ, विजय के संकल्प की मुठी बीचे, और प्रचंड आवाद से बोलिए, भारत मता की, भारत मता की, वन दे, वन दे, वन दे, वन दे,